सभी राम भक्त चाहते हैं कि जल्द से जल्द रामलला का घर तैयार हो जाए और वो अपने गर्भगृह में विराजमान होकर भक्तों को दर्शन दे। लगभग 500 वर्ष के संघर्ष के बाद प्रभु श्री राम का भव्य और दिव्य मंदिर आकार ले रहा है। श्री रामलला के विराजमान होने की तारीख तय होने के बाद श्री राम मंदिर निर्माण का कार्य तेजी से चल रहा है। इसमें लगभग 3000 से 3200 मजदूर और कारीगर दिन रात काम में लगे हुए हैं। प्रभु श्री राम के मंदिर में योगदान देने वाले मजदूर और कारीगर खुद को भाग्यशाली मानते हैं। इसके साथ ही मंदिर निर्माण में कई संस्थाएं भी लगाई गई हैं। यहाँ कोई पत्थरों पर खूबसूरत नक्काशी कर रहा है तो कोई भगवान के मंदिर के स्तंभों पर रामायण कालीन चित्रों को उकेर रहा है। मंदिर निर्माण में लगे मजदूर आयुष सिंह ने बताया कि वो गोंडा से आए हैं। राम मंदिर में निर्माण में कार्य करना उनके लिए पुण्य की प्राप्ति करने जैसा है।
कि मेरा सौभाग्य है कि भगवान राम के मंदिर में काम करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ और मैं इसकी भगवान राम की कृपा मान रहा हूँ। और 22 जनवरी को उद्घाटन होने वाला है, तो मंदिर का काम काफ़ी तेज़ी से चल रहा है। और ख़ासकर हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी UTTAR PRADESH के हर तीसरे दिन यहाँ पे आते रहते हैं जायज़ा लेने के लिए, तो ये भी सौभाग्य है कि हमें उनके दर्शन हो जाते हैं। और ख़ासकर काम काफ़ी डेवलप पे है, डेवलपमेंट एट Ayodhya पे बहुत तेज़ी से एयरपोर्ट भी बन रहा है और यहाँ राम मंदिर भी बन रहा है।
श्री राम जन्मभूमि तीर्थ ट्रस्ट सहयोगी शरद शर्मा का कहना है कि राम जन्मभूमि के इतने लंबे कांडखंड का जो संघर्ष रहा है, अब उसकी सिद्धि की ओर सभी बढ़ रही हैं। सभी मजदूर पूरे परिसर में कार्यरत हैं और वह अपनी सेवा दे रही हैं।
चाहे वो कारीगर हों, चाहे श्रमिक हों, चाहे भक्त हों, सभी जो है उनके उसमें लगे हुए हैं और तीव्रता के साथ वो बढ़ा भी रहे हैं, उनकी सेवा भी ले रहे हैं। चाहे वो संख्या आज कल जो है 1500 थी, 1500 थी, 2000 हुई, 2000 से 2500 हुई, तो इस प्रकार से वो संख्या निरंतर बढ़ा रहे हैं। और निरंतर बढ़ने का कारण जो है वह तीव्रता है। मुझे लगता है कि इसमें वर्तमान में लगभग 3000 से 3200 लोग जो है पूरे परिसर में कार्यरत हैं और वह अपनी सेवा दे रहे हैं और सब जो है बड़े प्रसन्नचित्त हैं।
कुछ मजदूरों का कहना है कि हम ऐसे मंदिर का निर्माण कर रहे हैं जो दुनिया में सबसे अजूबा, अद्भुत और बहुत ही सुंदर मंदिर है। वहीं श्री राम जन्मभूमि मंदिर के निर्माण में लगे कुछ मजदूरों का कहना है कि यहाँ पर काम करना बिल्कुल पुण्य प्राप्ति जैसा है।